सबसे पहले वीडियो देखने के लिए Ground Zero News चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, करप्या घंटी का बटन दबाना ना भूलें दोस्तों यह वीडियो जो आप देख रहे हैं, यह हमें मजबूरी में बनानी पड़ रही है क्या कोई हादसा हो जाने के बाद ही हम जागेंगे, कि उससे पहले हमारी मानसिक्ता खत्म हो चुकी है क्या हम लोग कुमकर्ण की नीन सोई रहते हैं, जब हमें कोई जगाता है तब ही हम जागेंगे, या फिर हम जान बूज कर देख कर भी अंजान बने हुए है इस वीडियो में यह फोटो जो आप देख रहे हैं बठिंडा नहर की है शहर बठिंडा में नहर के उपर मेन हाईवे के पुल के केवल सौफिट की दूरी पर ही यह जोपड़ी दिखाई दे रही है यह केवल दिखावे के लिए नहीं, अपीतू इसमें कोई रहता भी है जब यहाँ पर कोई बड़ा हादसा घटित हो जाएगा तो ही प्रशाशन जागेगा इसे देखने से लगता है कि यह जुगी आजकल में नहीं बनी है और नाहीं किसी सुनसान इलाके में है इस रोड से दिन भर में सैकडों गाडियां गुजरती है यह जुगी नहर की सीमा में बनी हुई है कभी भी पानी के बहाव में इनको बहा कर ले जा सकती है यह जुगी नहर के अंदर तक बनी हुई है इसमें रहने वाले लोगों को कभी भी बहा कर ले जा सकती है यह देखिए चूले भी बने हुए हैं लगता है जैसे रोजानाग भोजन पकता हो नहर के उपर बनी यह जोपड़ी के ठीक सामने वी आईपी गेस्ट हाउस भी बना हुआ है दोस्तों आप सबसे निवेदन है कि आप रोजाना गरीबों की मदद करने वाले मेसिज और वीडियो भेजते हैं क्रिपया इसे भी शेयर करें और आगे बढ़कर इसकी मदद करें यदि मदद नहीं कर सकते तो इस वीडियो को इतना शेयर करें कि इस निसहाय की कोई सहायता करने अवश्य आए ताकि इस घटना को घटित हो जाने से पहले ही रोका जा सके और ऐसा नहों कि अगर घटना हो जाए और हम सिर्फ अफसोस जता कर ही ना रह जाएं